अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। Sprout की बहुत ही हेल्दी रेसिपी आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। Sprout से हम बनाने वाले हैं दो हेल्दी नाश्ता, जिसे आप सुबह सुबह नाश्ते में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं या फिर लंच के लिए या फिर डिनर में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। आज मैं आप सभी के साथ Sprout चना मसाले की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और साथ ही Sprout Paratha की रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो सबसे पहले हम Sprout चना मसाला बनाना स्टार्ट करते हैं। कुकर में अब मैं डाल देती हूँ Sprout. काले चने को मैंने इस तरह से Sprout बना लिया है। इसकी रेसिपी मैंने रिसेंटली अपलोड की है, आप चाहें तो देख सकते हैं। एक रात में इस तरह से Sprout बनकर तैयार हो जाएगा, यानी चना अंकुरित होकर तैयार हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ दो से तीन मीडियम साइज़ का आलू छोटे टुकड़ों में कट करके, इसी के साथ दो मीडियम साइज़ का टमाटर रफली चॉप कर लें और आठ से दस हमें लहसुन के कली लेना है, दो हरी मिर्च, आठ से दस हमें करी पत्ता लेना है, एक मीडियम साइज़ का प्याज और आधी चम्मच नमक डाल देना है। और अब मैं यहाँ पर एक गिलास पानी डाल देती हूँ। सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसे स्टोव के हाई मीडियम फ्लेम पर छः से सात व्हिसल आने तक पका लेंगे। छः से सात व्हिसल देने के बाद मैंने स्टोव को ऑफ कर लिया था। अब जो है इसका प्रेशर खुद ब खुद रिलीज़ हो चुका है। अब मैं इसका लीड हटाकर आप लोगों को दिखा देती हूँ। माशाल्लाह से यहाँ पर देखिए प्याज, टमाटर, आलू अच्छी तरह से गल गया है। अब हमें क्या करना है, इस तरह से मैश कर लेना है। मैश करने से क्या है ना, इसका जो करी है उसका ग्रेवी थोड़ा सा गाढ़ा बनेगा, यानी थिक होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब मैं यहाँ पर चने को तोड़ के भी दिखा देती हूँ, यानी मैश करके दिखा देती हूँ कितना परफेक्टली ये पक गया है। अब हमें क्या करना है, इसका मसाला तैयार करना है। तो मसाला बनाने के लिए मैंने स्टोव के हाई मीडियम फ्लेम पर एक कढ़ाई रख ली है। कढ़ाई के गर्म होते ही हमें यहाँ पर 50 एम एल के करीब Refined oil डाल देना है। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, एक चम्मच हमें साबुत जीरा डाल देना है, एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डालना है और साथ ही हमें यहाँ पर एक चुटकी हींग डाल देना है। तो इसे हम कुछ ही सेकंड के लिए इस तरह से फ्राई कर लेंगे ताकि इन सभी का एरोमा अच्छी तरह से तेल पर आ जाए। फिर हमें यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज जो है उसे बारीक काट कर डाल देना है। प्याज को भी हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। इसका जो कच्चापन है जाने तक हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए प्याज का कलर भी हल्का सा चेंज हो चुका है। अब मैं यहाँ पर पाउडर मसाले डाल देती हूँ। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हमें लेना है जीरा पाउडर और साथ ही मैं यहाँ पर पाव भाजी मसाले का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे स्किप करके चना मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच डाल दिया है पाव भाजी मसाला। दो मिनट के लिए सभी मसालों को हम अच्छी तरह से स्टोव के लो फ्लेम पर पका लेंगे। फिर हमें यहाँ पर चना ऐड कर देना है। तो यहाँ पर देखिए अब मैं इसे डाल देती हूँ और मसाले के साथ हम इसे दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लेंगे। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक कप के करीब पानी। पानी आप अपने हिसाब से डालिएगा, जितना आपको इसका मसाले का ग्रेवी गाढ़ा रखना है उसी हिसाब से आप यहाँ पर पानी डालिए। स्टोव के मीडियम लो फ्लेम पर हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, अब जो है हमारा Chana Curry बिल्कुल बनकर तैयार है, यानी Sprouts Curry बिल्कुल बनकर तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सबसे आखिर में मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच डाल देती हूँ गर्म मसाला पाउडर और साथ ही हरा धनिया बारीक काट कर डाल दूँगी। अब हमें स्टोव को ऑफ कर लेना है। सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। बहुत ही मज़ेदार का और हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार होगा अगर आप इस तरह से मेरी रेसिपी को फॉलो करके बनाएंगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, अब जो है हमारा Sprouts Curry यानी अंकुरित चना का करी बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही हेल्दी बनता है और बहुत ही मज़ेदार का भी बनकर तैयार होता है। आप इसे पराठे के साथ भी खा सकते हैं या फिर पूरी के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। तो चलिए अब जो है हमारा अंकुरित Chana masala बिल्कुल बनकर तैयार है। अब मैं यहाँ पर अंकुरित चना Paratha बनाकर आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। तो उसी तरह से मैंने यहाँ पर ले लिया है अंकुरित चना यानी Sprout 150 ग्राम के करीब। अब मैं यहाँ पर इसे डाल देती हूँ चटनी के जार में। तो इस तरह से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा सभी रेसिपी को, बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। अंकुरित चना किस तरह से घर पर बना सकते हैं उसकी रेसिपी मैंने रिसेंटली अपलोड की है, आप ज़रूर देखिएगा। थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने अंकुरित चने को इस तरह से पीस लिया है, पेस्ट कर लिया है। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है एक इंच का अदरक। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल देती हूँ हरा धनिया बारीक काट कर हाफ कप के करीब। और साथ ही हमें यहाँ पर एक छोटी चम्मच साबुत जीरा यानी सफ़ेद जीरा डाल देना है और इसे हम अच्छी तरह से पीस लेंगे, बिल्कुल फाइन पेस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमारा पेस्ट बनकर तैयार है। तो चलिए अब हमें क्या करना, पराठे के लिए आटा लगाना है। बोल ले लें एक और साथ ही मैं यहाँ पर डाल देती हूँ 200 ग्राम के करीब गेहूँ का आटा। इसी के साथ मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ और थोड़ा सा हम यहाँ पर अजवाइन भी डाल देंगे। दो चम्मच के करीब हमें यहाँ पर तेल डाल देना है, Refined oil. सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें पहले। फिर हमें यहाँ पर ऐड कर देना है अंकुरित चने का पेस्ट यानी Sprout पेस्ट हम यहाँ पर डाल देंगे। और पहले हम आटे में इसे अच्छी तरह से पहले मिक्स करेंगे। पानी बिल्कुल भी हम यहाँ पर नहीं डालेंगे, पहले हम आटे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर हमें जब पानी की ज़रूरत होगी तो हम पानी ऐड करेंगे। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ पानी। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें बिल्कुल इसका एक स्मूथ डो तैयार कर लेना है, यानी चिकना डो हम बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए अब जो है हमारा डो बिल्कुल तैयार है। दो चम्मच मैं यहाँ पर तेल डाल देती हूँ और इसे हम और दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से मसल कर चिकना गूंद लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आटे को मैंने चार से पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह से मसलते हुए चिकना गूंद लिया है। अब मैं इसे सिर्फ दस से पंद्रह मिनट के लिए साइड पर रख लेती हूँ ताकि आटा और भी सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर हमारा आटा जो है पंद्रह मिनट के बाद अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब जो है हम इससे Paratha बनाएंगे। तो एक बार मैं दो मिनट के लिए और एक बार अच्छी तरह से मसल कर चिकना कर लेती हूँ। उसके बाद हम इसे, इसके जो लोई हैं उसे बना लेंगे, यानी गोले थोड़ा सा बड़ा साइज़ का बनाएंगे, रोटी से मुताबिक हम थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे। अब मैं एक गोला ले लेती हूँ, बाकी को मैं ढक कर रख देती हूँ। थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क कर हमें इसे बेल लेना है। इस तरह से हम बेल लेंगे पहले।
आप चाहें तो बिल्कुल प्लेन रोटी भी सेक कर खा सकते हैं, बनाकर खा सकते हैं, लेकिन अगर Paratha बनाते हैं तो इस तरह से आप बनाइए। थोड़ा सा घी लगा लें, थोड़ा सा आटा छिड़क दें, फिर इस तरह से आपको फोल्ड कर लेना है। फिर से आपको घी लगाना है और इस तरह से आपको फोल्ड करना है। इस तरह से आपका स्क्वायर Paratha बिल्कुल बनकर तैयार होगा। तो अब हमें इसे बेल लेना है। सूखा आटा लगाकर हम अच्छी तरह से इसे बेल लेंगे बिल्कुल स्क्वायर शेप में। बहुत ही मज़ेदार का Paratha बनकर तैयार होता है और बहुत ही सॉफ्ट रहता है। अगर आप ऑफिस जाते हैं तो इसे बनाकर अपने lunch box में लेकर जा सकते हैं, या फिर अगर अपने बच्चों को भी स्कूल के टिफ़िन बॉक्स में भी इसे बनाकर दे सकते हैं। जो Sprout नहीं खाना पसंद करते हैं, अगर उन्हें इस तरह से बनाकर Paratha के तौर पर खिलाएंगे तो शौक से खाएंगे, उन्हें पता भी नहीं चलेगा आपने इसे Sprout से बनाया है। तो इसे हम सेक लेंगे बिल्कुल जिस तरह हम Paratha सेकते हैं, घी लगाकर उलट पुलट करते हुए बिल्कुल इस तरह से हमें सेक लेना है जब तक हमारा Paratha अच्छी तरह से पक ना जाए। दो से तीन मिनट लगते हैं, हाई मीडियम फ्लेम पर हम इसे सेक लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा Sprout Paratha यानी अंकुरित चने का Paratha बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसी तरह से मैं बाकी का Paratha भी बनाकर सेक लेती हूँ। बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही मज़ेदार का हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार होता है। सुबह में आप चाहें तो ब्रेकफास्ट में भी इस तरह से नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसे आप lunch box यानी लंच में भी बना सकते हैं या फिर डिनर में भी बना सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार का Paratha बनकर तैयार होता है और साथ ही आपका Sprout Chana masala भी बनकर तैयार होगा। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, इंशाल्लाह से आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइए। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुँचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।